तो आदिल, अ, हमने बहुत सारी बातें की, लेकिन मेरे पास ना कुछ पॉइंटर्स हैं जो बेसिकली राखी ने आज के प्रेस कॉन्फ्रेंस में बोले हैं और मैं चाहूँगी कि उस पर आपका क्या रिएक्शन है, अ, उसके बारे में हम बात करते हैं। तो सबसे पहले मैंने कुछ बहुत ज़्यादा तो नहीं, काफ़ी लंबा पीसी था, लेकिन मैंने कुछ लिमिटेड पॉइंटर्स ही रखे हैं। राखी का कहना है कि आप कोई बिजनेस विजनेस नहीं करते, एक कार को चार बार बना बना के बेचते हो, अलग अलग तरीके से उसको मॉडिफाई करके अलग अलग लोगों को बेचते हो,
बना बना के भेजता हूँ मैं। राखी ने बोला था चार लोगों को एक एक गाड़ी भेज देता है,
तो ये क्या है एग्जैक्टली?
वो मुझे पता नहीं, राखी को ही पूछना पड़ेगा, बट एनीवेज जितना मैं समझता हूँ मैं बताऊँगा।
हाँ
ये भी बोला कि मैसूर के लोग हैं, मैं बुलाऊंगी, प्लीज़ इनवाइट देम नो राखी।
हाँ, मैसूर के लोग हैं, मैं बुलाऊँ।
अब I am sorry to say, तुम्हारी औकात भी नहीं है इनवाइट करने की, मुझे टिकट्स भेज दो, मैं उनकी टिकट्स इशू करा देता हूँ, प्लीज़ उनको बुलाओ, let's have a nice debate. कुछ मीडिया को चलो कुछ अच्छा मसाला मिले और मैं भी खुद थोड़ा जान लूँ ये कार को कैसे चार लोगों को बेचते हैं। मैं आपको कार बेच रहा हूँ तो आपकी है, उनको बेच रहा हूँ उनको, मैं चार लोगों को कैसे एक गाड़ी बेच दूँ यार। और मैं प्रॉपर शोरूम में बैठ के बिजनेस करता हूँ, मैं कोई स्ट्रीट में बिजनेस नहीं करता हूँ।
हम्म हम्म
कभी अभी तुमको समझ नहीं आ रहा क्या मेरे मीडिया में आके क्या बात करूँ, थोड़ा रिहर्सल करके आओ, अर्जेंट मत करो, कुछ भी मत बोलो। एक गाड़ी चार लोगों को बेचते हो तुम, ये करते हो वो करते हो, ठीक है चलो मान लो एक सेकंड के लिए गाड़ी चार लोगों को, राखी की भाषा मान लो, एटलीस्ट वो करके पैसे कमा रहा हूँ, लोगों को लूट के पैसे नहीं बना रहा हूँ ना, शादी करके धोखे दे के पैसे बना रहा हूँ क्या?
हम्म हम्म
एटलीस्ट मैं वो तो कर रहा हूँ। शादियों का नाम पे रिलीजन की बैंड मार के कौन सा रिलीजन तुम छोड़ रहे हो यार? क्रिश्चियन की तुमने वाट लगा के रखी है, हिंदूज की तुमने रिलीजन की वाट लगा दी है, मुस्लिम्स की रिलीजन की तो तुमने, मैं क्या ही बोलूँ, वाट लगा के रखी है। नमाज से, रोज़े से, बुरखे बुरखे से रिसेंटली उनके कपड़े देखो, कपड़े ही नहीं है, कपड़े ढूंढ रहे हैं, उप्स मोमेंट कर रही हैं वो। रियली
और बीच में तो ये भी बोल रही थी कि मैं मुस्लिम हूँ और मैं फुल कपड़े पहनती हूँ, कोई मेरी तरफ नज़र उठा के ना देखे, कोई मुझे टच ना करे, because as in full sleeve कोई ऐसा बिल्कुल भी बॉडी दिखनी नहीं चाहिए, because वो अब मुसलमान बन चुकी हैं और उसमें ऐसा अलाउड नहीं है।
कहाँ है कपड़े?
प्लस उन्होंने पूरा रोज़ा भी रखा, सब कुछ किया।
दिखाना चाह रहा था but she is block me, I can not, हमने एक दूसरे को ब्लॉक कर दिया है, वरना दिखाता था कि रिसेंटली एक हफ्ते पहले उन्होंने बुरखा पहन के कपड़े नमाज़ पढ़ रहे हैं, अभी रिसेंटली उनके तो कपड़े ही नहीं थे ठीक से एक इवेंट में।
अच्छा। हम्म
प्रूफ क्या करना चाह रही हो तुम? रिलीजन के साथ भी खेल रही हो क्या? तुमको कौन बोल रहा है तुम नमाज के कपड़े में तुम दिखाओ यार, मत करो, नॉर्मल रहो। तुम वो भी कर रही हो ये भी कर रही हो, what you want to prove? अभी बोल रहे हो पच्चीस तारीख को मैं हज जा रही हूँ, मैं उमरा जा रही हूँ।
हम्म
राखी इंसान से नहीं डर रही हो, अल्लाह से तो डरो यार, वो कुछ कर देगा, हम कुछ नहीं कर सकते। मेरे पास गिड़गिड़ा के आके कुछ बोल दोगी, चार लोग बिठा के समझा देंगे, हम एटलीस्ट माफ़ तो कर देंगे।
हम्म।
वो क्या कर, वो क्या ही करेगा तुम्हारे साथ? तुम्हारे कर्मा जब तुम्हारे पास आ जाएंगे तुम क्या कर पाओगी?